हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे IDE और AHCI के बारे में, ठीक है। तो इन दोनों के ही फुल फॉर्म्स मैंने लिख रखे हैं, आप देख सकते हैं। IDE का फुल फॉर्म है इंटीग्रेटेड ड्राइव इलेक्ट्रॉनिक्स और AHCI का फुल फॉर्म है एडवांस्ड होस्ट कंट्रोलर इंटरफेस, ठीक है। तो ये क्या चीज़ें हैं, तो इन सब चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे। पहले मैं ये बता दूं कि इसके बारे में जानना क्यों ज़रूरी है, फिर मैं आपको ये बताऊंगा कि ये क्या है, ठीक है। तो अगर आपने अपने कंप्यूटर में कोई SSD लगा रखी है और वो SSD अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही, ठीक है, यानी कि जल्दी नहीं चल रही है, स्लो चल रही है, तो उसके कुछ रीजंस हो सकते हैं कि वो SSD जो है अब बहुत पुरानी हो चुकी है और ख़राब होने वाली है, है ना। लेकिन एक रीज़न ये भी हो सकता है कि आपके bios में गलत प्रोटोकॉल सेट है। गलत प्रोटोकॉल सेट होने की वजह से आपकी SSD, यहाँ तक कि आपकी mechanical hard drive, in fact mechanical hard drive पे मेरे ख्याल से ज़्यादा ही असर पड़ेगा अगर एक गलत प्रोटोकॉल सेट होगा, क्योंकि मैकेनिकल हार्ड ड्राइव हमारी पहले से ही स्लो है कंपेयर टू SSD, और फिर हम एक गलत प्रोटोकॉल भी सेट कर ले तो उसके ऊपर हमें ज़्यादा इसका असर देखने को मिल सकता है, ठीक है। वहीं पे SSD में भी अगर हम बेंचमार्क्स करें या फिर आप एक नई SSD खरीद के लाए हों और बेंचमार्क्स वैसे ना आ रहे हों जैसे दिखाए गए हों, तो वेरियस ऑफ रीजंस हैं और उनमें से एक रीज़न ये भी है कि आपने गलत प्रोटोकॉल सेट कर दिया है, ठीक है। तो और ऐसा कई बार मैंने देखा भी है, मैं एक मार्केट गया था जहाँ पे PC लोग बिल्ड करवा रहे थे वहीं पे और करवा के अपने घर लिए जा रहे थे, और जो टेक्नीशियन थे वो अपना काम लगभग ठीक ठाक कर रहे थे, कंप्यूटर असेंबल कर रहे थे, लेकिन वो लोग windows इंस्टॉल करते वक्त प्रोटोकॉल्स नहीं देख रहे थे कि कौन सा प्रोटोकॉल bios में सेट है। और कुछ टेक्नीशियन तो बहुत सारी चीज़ें नहीं देख रहे थे कि जो वो पार्टीशन टाइप बना रहे हैं वो जीपीटी बना रहे हैं कि एमबीआर बना रहे हैं, लेगेसी मोड से इंस्टॉल कर रहे हैं कि uefi से कर रहे हैं, बस करे चले जा रहे थे। <laughs> तो ये सारी चीज़ें भी देखी मैंने, ठीक है। जिस वजह से अगर प्रोटोकॉल गलत सेट हो तो स्पीड पे असर आ जाता है, ठीक है। तो अब ज़रा थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करते हैं कि ये क्या चीज़ है। देखिए, आपकी जो ड्राइव है उसको कंप्यूटर में जो डेटा है, डेटा पहुंचाने के लिए कुछ चीज़ों का इस्तेमाल करना पड़ता है। पहला तो एक हो गया इंटरफेस। इंटरफेस क्या होता है? इंटरफेस आप ये समझ लीजिए कि किस चीज़ के थ्रू आपकी ड्राइव कनेक्ट हो रही है, ठीक है। मैं थोड़ा सा इजी लैंग्वेज करके समझा रहा हूँ, यानी कि थोड़ी सी जो मेरी लैंग्वेज है वो नॉन टेक्निकल है, ठीक है। तो जो आपकी ड्राइव है वो किस चीज़ के थ्रू कनेक्ट हो रही है वो उसको आप मान लीजिए इंटरफेस। और प्रोटोकॉल क्या होता है? प्रोटोकॉल बेसिकली आपकी ड्राइव की लैंग्वेज है कि वो कंप्यूटर से किस लैंग्वेज के थ्रू बात कर रही है। जैसे मान लीजिए कि आपकी के लिए यहाँ पे मैंने दो लैंग्वेज लिख दी हैं, अब तो तीन लैंग्वेज आ गई हैं, I D E, H C I and N V M E. N V M E drive भी होती है और N V M E protocol भी होता है, ठीक है। अगेन मैं फिर से रिमेंबर आपको मतलब याद दिला दूँ कि मैं नॉन टेक्निकल टर्म्स में बात कर रहा हूँ, ठीक है। टेक्निकल लेवल पे हम इन्हें प्रोटोकॉल्स कहते हैं, लेकिन हर किसी को समझ में नहीं आएगा ना ये। तो मैं ये बता रहा हूँ कि ये जो है प्रोटोकॉल ना मान के इसको आप ये मान लीजिए कि ये ड्राइव की भाषा है, लैंग्वेज है, इसके थ्रू जो है ड्राइव कम्युनिकेट करती, बात करती कंप्यूटर से, ठीक है। तो इंटरफेस हमारा क्या क्या होता है? इंटरफेस फ़िलहाल तो हमारा हम सेटा इंटरफेस का इस्तेमाल करते हैं, उससे पहले जो है हम पैरेलल एटीए यानी कि पाटा इंटरफेस का इस्तेमाल करते थे, जिसको IDE भी बोलते थे, ठीक है। IDE उस वक्त प्रोटोकॉल भी था हमारा, और उस वक्त जो है जो इंटरफेस था उसमें भी हम इंटरचेंजेबल टर्म इस्तेमाल करते थे। सेटा को IDE भी बोल देते थे और IDE केबल भी उसको बोल देते थे, सॉरी सेटा कह रहा हूँ, पाटा को हम IDE केबल भी बोलते थे। जो पाटा केबल आती थी 40 पिन वाली, उसको IDE केबल भी बोला जाता था, ठीक है। और रीज़न ये था कि उस वक्त जो IDE प्रोटोकॉल है वो फिज़िकल लेवल पे मौजूद था। आज हमने एज ए एक मोड दे रखा है AHCI के अंदर। आज IDE physical level पे अवेलेबल नहीं होता कंप्यूटर्स पे, बल्कि एक मोड होता है IDE मोड, मतलब लिटरली IDE मोड लिखा नहीं होता वहाँ पे, लेकिन एज ए इमुलेटर दिया होता है। और देने का रीज़न ये है कि अगर आप कोई पुराना ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर रहे हैं जैसे कि विंडोज़ 2000 या विंडोज़ XP, तो हो सकता है कि AHCI के थ्रू वो चीज़ काम ना करे, आपका PC बूट ना हो। या फिर आप कोई बहुत पुरानी ड्राइव लगा रहे हैं या फिर ड्राइव से डेटा रिकवर कर रहे हैं, तो ऐसे में आपको जो है IDE मोड चाहिए होगा। हम कम्प्लीटली इसको डिस्कार्ड नहीं कर सकते कि हम बिल्कुल हटा ही दें अगर हमारा मदरबोर्ड एकदम नया है तो। नए मदरबोर्ड में भी ये पुराना प्रोटोकॉल होता है बहुत सारे रीजंस के लिए। तो मेरा आज गला थोड़ा सा ख़राब है, तो हो सकता है कि बीच बीच में मैं ऐसे <coughs> करता रहूँ, ठीक है, तो इसको ज़रा इग्नोर कीजिएगा, है ना। अब हाँ, मैं क्या बता रहा था कि नए मदरबोर्ड्स में भी IDE दिया जाता है, लेकिन कुछ मदरबोर्ड बनाने वाले बहुत महान होते हैं। बिल्कुल उनको परमात्मा ने परमात्मा ने धरती पे उतारा होता है मदरबोर्ड बनाने के लिए। वो इतने महान होते हैं कि जब bios में ऑप्शन डालते हैं, मदरबोर्ड बनाने वाले नहीं, बेसिकली हम bios बनाने वालों को कहें महान। हाँ, bios बनाने वाले इतने ज़्यादा महान होते हैं कि वो by default IDE mode set कर देते हैं। यानी कि अगर आपने AHCI या IDE में कुछ कॉन्फ़िगर नहीं किया या आपने चेक नहीं किया कि कौन सा मोड लगा हुआ है, कौन सा प्रोटोकॉल लगा हुआ है, तो बाय डिफ़ॉल्ट IDE पे ही जो है windows बूट हो जाएगी, सब IDE पे चलेगा। और मेरे पास भी एक मदरबोर्ड है एसुस का, उसमें AHCI की जगह IDE by default set रहता है। तो बहुत महान लोग मौजूद हैं धरती पे। हालांकि सरकाज़म बहुत हो गया, कुछ इसके पीछे कारण भी है। कुछ लोग आ, जो IDE mode है बाय डिफ़ॉल्ट इसलिए भी दे देते हैं कि अगर कोई पुराना ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल कर रहा है तो दिक्कत ना हो, उसे किसी टेक्नीशियन को या किसी आ, को कॉल करने की ज़रूरत ना पड़ जाए, तो इसलिए वो बाय डिफ़ॉल्ट IDE पे रखते हैं ताकि चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली हो सके। अगेन ये मेरा अपना मानना है, मैं इमेजिन कर रहा हूँ कि कुछ ऐसा सोचते होंगे, इसलिए IDE by default दिया है। ठीक है, AHCI, अब AHCI के नाम में इंटरफेस है बट ये एक प्रोटोकॉल है। ठीक है, तो नेमिंग तो आपको पता ही है कि कंप्यूटर के केस में कितनी ज़्यादा बुरी होती है। जैसे हम USB की ही नेमिंग ले लें, इतने अजीब तरीके से उसके नाम रखे गए हैं। तो ये सेम चीज़ यहाँ पे भी अप्लाई होती है। नेमिंग्स और टर्म्स जो हैं वो इवॉल्व हो जाती हैं समय के संग। ठीक है, तो यहाँ पे जो है AHCI हमारा प्रोटोकॉल है, इंटरफेस है हमारा सेटा, है ना। और nvme protocol के केस में हमारा जो इंटरफेस होता है वो PCIe lanes होती हैं, जो कनेक्ट करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं वो PCI lanes होती हैं। और जिस लैंग्वेज के थ्रू हमारी ड्राइव बात करती है वो होती है nvme। यहाँ पे ड्राइव का नाम भी nvme है, प्रोटोकॉल का नाम भी nvme है और इंटरफेस का नाम जो है वो PCIe है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो I hope आपको एक आइडिया मिल गया होगा कि IDE क्या है, AHCI क्या है। अब ज़रा थोड़ा टेक्निकल टर्म्स में भी मैं बता देता हूँ। ये दोनों प्रोटोकॉल हैं जिनके थ्रू आपकी ड्राइव जो है, जो हार्ड ड्राइव है, वो कम्युनिकेट करती है कंप्यूटर से। IDE एक पुराना प्रोटोकॉल है, ये तब आया था जब आ, मतलब काफ़ी समय पहले आया था, मुझे ईयर नहीं याद है, बट इसके संग जो है इंटरफेस आया था उसको ATA बोलते थे। ठीक है, एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट था उसका नाम, है ना। और जब उस वक्त होता ये था कि उस वक्त चीज़ें जो है वो पैरेलल तरीके से ट्रैवल करती थी, यानी कि जो डेटा होता था बहुत सारे केबल होते थे, कोई एक केबल नहीं होता था डेटा सेंड करने के लिए, और मल्टीपल केबल से एक ही समय पे डेटा सेंड कर दिया जाता था, जिसको पैरेलल तरीका बोलते थे। तो उस वक्त बहुत सारे पोर्ट पैरेलल होते थे, प्रिंटर के पोर्ट्स पैरेलल होते थे, और मतलब जितने भी पोर्ट्स होते थे most of the ports parallel होते थे। उसके बाद टेक्नोलॉजी में अपग्रेड किया गया और पैरेलल से सीरियल कर दिया गया। एक सेकंड, मेरा शायद फ़ोन आ रहा है। <clears throat> तो पैरेलल से सीरियल कर दिया गया, और सीरियल इसलिए किया गया क्योंकि पैरेलल में होता यह था कि एक समय पे डेटा हमने भेज तो दिया, लेकिन डेटा जब तक एक समय पे रिसीव नहीं होगा तब तक जो है डेटा यूजेबल नहीं है। तो अगर डेटा का कोई एक टुकड़ा आ भी गया है तो दूसरे टुकड़े को भी आना पड़ेगा, तब जाके जो है वो काम में लिया जा सकता है। तो पैरेलल में हम कह सकते हैं कहीं ना कहीं डेटा भेजने का कोई फ़ायदा होता नहीं था, तो उसमें लेटेंसी रह जाती थी। तो सीरीज़ में डेटा भेजना शुरू कर दिया। सीरीज़ में क्या एक के पीछे एक के पीछे एक है, तो डेटा जा भी रहा है और जब पूरा डेटा चला जाए तो काम में भी आ रहा है, तो उसमें क्या है कि इसमें लेटेंसी नहीं है। तो इस तरीके से सेटा पोर्ट आया, सीरियल एटीए आया, सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट। तो जब सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट आया तो जिसको हम एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट कहते थे, जो पैरेलल टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी पे चलता था, उसको फिर हम लोग वही कहने लगे पैरेलल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट, जिसका शॉर्ट फॉर्म बन गया पाटा, जिसको आज के टाइम पे पाटा ड्राइव्स कहते हैं। जब वो रिलीज़ हुआ था तब उसको पाटा नहीं बोलते थे, तब उसको ए टी ए ड्राइव बोलते थे, ए टी ए केबल बोलते थे, और I D E cable, I D E, A T A interchange interchangeable terms थी उस टाइम, ठीक है। बाद में उसको पाटा बोलने लगे क्योंकि हमारे पास सीरियल ए टी ए यानी कि साटा आ गया था, ठीक है। तो हो सकता है कुछ लोगों के लिए थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो। तो ये IDE की हिस्ट्री है। उसके बाद AHCI प्रोटोकॉल आ गया, उसके बाद nvme प्रोटोकॉल आ गया, ठीक है। अब जो लोग M dot two N V M E पे विंडोज़ इंस्टॉल करवा रहे हैं, हो सकता है कि बाय डिफ़ॉल्ट उनके bios में nvme प्रोटोकॉल ही हो, तो उनको उतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन जिनके कंप्यूटर पुराने हैं, मतलब पुराने से मेरा मतलब है 2014, 2015, इंटेल की फोर्थ, फिफ्थ या सिक्स्थ जनरेशन वाले, जिसमें एम डॉट टू उस वक्त नहीं होता था, सिक्स्थ जनरेशन से एम डॉट टू दिखने लगा था, ठीक है। लेकिन फिफ्थ जनरेशन तक, फोर्थ और फिफ्थ जनरेशन तक मैंने एम डॉट टू नहीं देखा। तो जिनके पुराने मदरबोर्ड्स हैं या जो पुराना यूज्ड पार्ट से कंप्यूटर बना रहे हैं या बिल्ड करवा रहे हैं, तो इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखें। और जो लोग लेटेस्ट PC बिल्ड भी करवा रहे हैं वो भी ध्यान रखें। और अब जिन लोगों के bios में IDE सेट है और जो सोच रहे हैं कि ठीक है मैं IDE से जाके ये AHCI कर देता हूँ, दिक्कत क्या है, तो दिक्कत हो सकती है कि आपका PC बूट ना करे, क्योंकि आपकी जो विंडोज़ है वो AHCI के हिसाब से इंस्टॉल नहीं हुई है, वो IDE के हिसाब से इंस्टॉल हुई है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। हालांकि यूट्यूब पे बहुत सारी रजिस्ट्री हैक्स की ट्रिक्स वगैरह अवेलेबल हैं कि अपनी रजिस्ट्री में जाके ये चेंज कर दो, उसके बाद AHCI पे चले जाओ, AHCI सेट कर दो, फिर बूट कर लो windows और वो हो जाएगा। बट ये है कि आ, मैं उन चीज़ों को इतना रिकमेंड करता नहीं हूँ। आप ट्राई कर सकते हैं, लेकिन वहाँ पे भी रिस्क है, हो सकता है PC आपका बूट ना करे, ठीक है। बाकी अब आप जान गए होंगे कि ये प्रोटोकॉल्स हैं, इनके थ्रू जो है ड्राइव्स कम्युनिकेट करती है। हालांकि ड्राइव में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, एक इंटरफेस होता है, एक प्रोटोकॉल होता है, फिर G P T M B R होता है, फिर G P T M B R को चलाने के लिए bios में uefi mode, legacy mode, तो <laughs> बहुत, बहुत सारी चीज़ें होती है, ठीक है। फिर उसके बाद उसका फाइल सिस्टम आ जाता है। फाइल सिस्टम तो खैर ऑपरेटिंग सिस्टम का हिस्सा है, जैसे windows में एन टी एफ एस है, एक्स फैट है, फैट थर्टी टू है, वैसे लिनक्स के फाइल सिस्टम है, ठीक है। आई थिंक उसका नाम ई एक्स टी थ्री या ई एक्स टी फोर करके होता है जो लिनक्स के फाइल सिस्टम है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं एंड आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। रेड की मैंने बात नहीं करी, रेड, रेड का तो चलो कोई लेना देना भी नहीं है, RAID zero, RAID one, RAID five, RAID ten, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं ड्राइव्स में। ओके, सो वीडियो को एंड करते हैं। I hope video आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, मन करे तो चैनल को subscribe भी कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए bye bye।
Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out. I am looking for the better days, seem like they just stay away whenever I try. There's so many things that I keep in my mind. My friends keep me out and it hurts every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't I?